Namaskar dosto, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है जिसका नाम है दोस्तों Antim tart. Antim tart हमारे पूरे शरीर में असर करती है। बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिसमें इस मेडिसिन का अत्यधिक मात्रा में यूज़ किया जाता है। यह सबसे ज़्यादा हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम पे काम करती है। यदि आपको रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम से कोई भी रिलेटेड यदि आपको प्रॉब्लम है, यदि आपको कफ कोल्ड एंड फ्लू की प्रॉब्लम है, आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है, आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, आपको निमोनिया की प्रॉब्लम है, आपको कफ निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, अस्थमा की यदि आपको प्रॉब्लम है, तो Antim tart उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। आज की इस video में मैं आपको बहुत सारे ऐसे लक्षण बताने जा रहा हूं जिसमें Antim tart बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको पोटेंसी की जानकारी दूंगा, किस पोटेंसी में यह सबसे अच्छा काम करती है, क्या हमें 30 पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज़ करना है, क्या 200 पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है, और हमें 1M potency में कब इस मेडिसिन का यूज़ करना है। पोटेंसी की जानकारी आपको होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। जब तक आपको पोटेंसी की जानकारी सही मात्रा में यदि आप पोटेंसी यूज़ नहीं करेंगे तो आपको रिजल्ट अच्छे से देखने को नहीं मिलेंगे। तो आज की इस video में मैं आपको Antim tart के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और मेडिसिन का रिपीटिशन, मेडिसिन का dose और किस तरह से आपको Antim tart medicine लेना है इसकी पूरी जानकारी दूंगा। तो video को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें और मेडिसिन का यूज़ करके अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए दोस्तों, देर न करते हुए इस video को शुरू करते हैं। दोस्तों video शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा video आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि आने वाली ऐसी हेल्थ रिलेटेड सारी जानकारी, सारी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों बात करेंगे Antim tart homeopathic medicine के बारे में। दोस्तों यह रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम पे बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि आपको रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम से रिलेटेड यदि कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, निमोनिया की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, आपको फीवर की प्रॉब्लम है, तो इसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि हमारे शरीर में किस तरह से लक्षण देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है। फिर जानकारी दूंगा दोस्तों आपको मैं dose की, किस तरह से आपको dose लेना है, किस तरह से रिपीटिशन करना है और इमरजेंसी में किस तरह से आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। और बेल मार्क की नोट सिम्टम video के लास्ट में बताऊंगा जिसमें इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, चाहे वह बच्चे हो, चाहे वह बूढ़े बड़े हों, चाहे वह बुजुर्ग हो, चाहे वह महिला हो, चाहे वह कोई भी हो, यहाँ बेल मार्क की नोट सिम्टम आपको देखने को मिल रहा है तो इमरजेंसी केस में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करेंगे सिम्टम के बारे में कि क्या सिम्टम हमें देखने को मिलेंगे तो हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है। दोस्तों पहले नंबर पे आता है फीवर। यदि आपको फीवर की प्रॉब्लम है, हल्का हल्का फीवर आपके शरीर में बना रहता है और रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट रिलेटेड यदि आपको प्रॉब्लम बनी रहती है तो इस मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं। आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इसमें जो कफ होता है, कफ बाहर नहीं निकल पाता, हल्की हल्की खांसी चलते रहती है और कफ निकालने में पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जब बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है तो पेशेंट्स खांसते खांसते वोमिटिंग कर देता है और वोमिटिंग करने के बाद पेशेंट्स को थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है। Bell mark की note symptom of this Antim tart, यह उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है।
कंपैरिजन तीन मेडिसिन के साथ किया जाता है। पहले नंबर पे आती है दोस्तों Antim tart, दूसरे नंबर पे आती है इपिकाक, तीसरे नंबर पे आती है दोस्तों एंटीम क्रूड। तीन मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। यदि आपको बहुत ज़्यादा खांसी चल रही है, कफ कोल्ड एंड फ्लू की प्रॉब्लम है, खांसते खांसते आपको बलगम निकल जाता है, बलगम निकालने के निकालने में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और घर घर की साउंड सुनाई देता है, घर घर की आवाज़ आती है। रब जब भी आप बिस्तर में सोने जाते हैं तो रात को घर घर की आवाज़ आती है और सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। जब भी पेशेंट्स हमारे पास ट्रीटमेंट करवाने आता है, जब भी हम स्टेथोस्कोप लगाते हैं और उसमें साउंड सुनाई देता है, घर घर की आवाज़ साउंड सुनाई देता है, तब हमें पेशेंट्स को कफ पेशी पेशेंट्स निकाल नहीं पाता, तब हमें पेशेंट्स को Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इपिकाक में पेशेंट्स खांसते खांसते वोमिटिंग कर देता है, वोमिटिंग करने में थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है, पर वह वोमिटिंग बार बार करते रहता है। और Antim tart में हमें क्या डिफरेंस देखने को मिलता है? Antim tart में कफ निकल नहीं पाता, कफ निकालने के लिए पेशेंट्स को उल्टी हो जाती है और निकलने के बाद पेशेंट्स को रिलीफ महसूस होता है, तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है और रिलीफ कम महसूस होता है इपिकाक को। ये थोड़ा छोटा सा डिफरेंस है। और एंटीम क्रूड, वीडियो के लास्ट में आपको Antim tart का एक और बेल मार्क की नोट सिम्टम बताऊंगा, या मैं अभी आपको बता देता हूं। जो Antim tart की टंग होती है वह पूरी सफ़ेद होती है। जब भी आप देखोगे Antim tart के पेशेंट्स की जीभ को, वह ऐसा लगता है सफ़ेद कलर की उसमें कोई परत जम गई हो। बेल मार्क की नोट सिम्टम, यदि आप होम्योपैथिक स्टूडेंट हैं या आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं या आप homeopathic medicine लेते हैं या आपके पास एलेंस की नोटबुक है तो आप अभी पेज खोल के देख लीजिए, उसमें लिखा है जो Antim tart की जीभ होती है वह सफ़ेद कलर की परत से जमी हुई होती है, चाहे वह बच्चा हो, चाहे बड़े हो, चाहे बुजुर्ग हो, तब हमें पेशेंट्स को Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। Bellmark keynote symptom of this Antim tart, इस बात को आप हमेशा याद रखना। इस की नोट सिम्टम पे Antim tart मेडिसिन देना, पेशेंट पूरी तरह से ठीक हो जाएगा। इसके बाद आता है दोस्तों निमोनिया। निमोनिया के केस में बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है। यदि आपके बच्चे को निमोनिया की प्रॉब्लम है तो यह बहुत ही अच्छा काम करती है। आप ऑनलाइन ट्रीटमेंट कभी ना करें। बच्चों को यदि निमोनिया की प्रॉब्लम है तो ऑनलाइन ट्रीटमेंट कभी भी आपको नहीं करना है, नज़दीकी डॉक्टर से आपको कंसल्ट करना है, उसके बाद मेडिसिन यूज़ करना है। यहाँ जो मैं सिम्टम्स बता रहा हूँ आपके नॉलेज के लिए यहाँ सिम्टम बता रहा हूँ, इस मेडिसिन का यूज़ किस तरह से किया जाता है। दोस्तों बच्चे को जो है सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बार बार न्यूमुलाइज करना पड़ता है, कफ निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, बच्चा खांसते खांसते उल्टी कर देता है और उसकी पसलियाँ चलने लगती है, तब हमें पेशेंट्स को Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। उसका जो कफ है धीरे धीरे करके पिघल जाता है, बार बार न्यूमुलाइजेशन करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। उस केस में आप Antim tart 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं।
इसके बाद नेक्स्ट लक्षण आता है दोस्तों दमा। दमा में बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन लोगों को सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, बहुत से ऐसे केसेस होते हैं जिसमें पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा दम सांस चलती है, कफ निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, घर घर का साउंड सुनाई देता है, तो उसमें Antim tart बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत सारे बुजुर्गों को हमने देखा है जब भी वह ट्रीटमेंट कराने आते हैं तो उनको खांसी बहुत ज़्यादा चलती है और खांसते खांसते पूरा गला बजने लगता है, तो कफ को पिघालने के लिए Antim tart बहुत ही अच्छा काम करती है। बुजुर्गों में थर्टी पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम यूज़ किया जाता है। यदि एक्यूट कंडीशन है तो दिन में चार पाँच बार भी मेडिसिन का रिपीटेशन किया जा सकता है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में यूज़ करना है। यदि मेडिसिन का टेस्ट यदि आपको अच्छा नहीं लगता है तो एक चम्मच पानी लेना है, उसमें चार बूंद सीधे डाल लीजिएगा और जीभ में पी लीजिएगा। तीन से चार बार भी मेडिसिन का रिपीटेशन कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे इसके रिजल्ट्स होते हैं। इसके बाद दोस्तों यदि आपको एक्यूट ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है तो ब्रोंकाइटिस में बहुत ही अच्छा काम करती है। हमेशा हेडेक की प्रॉब्लम रहती है और कफ निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सीजनिंग बार बार पेशेंट्स को होती रहती है, तो एक्यूट ब्रोंकाइटिस में इस मेडिसिन का Antim tart का यूज़ किया जाता है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में 200 पोटेंसी में लेना है, सुबह शाम लेना है, कम से कम 15 दिन तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है, प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट लक्षण है वोमिटिंग। वोमिटिंग में बहुत ही अच्छा काम करती है। इसमें स्पेशली वोमिटिंग कफ की होती है। जब भी पेशेंट को रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है, बच्चा खांसते खांसते उल्टी कर देता है, बुजुर्ग जो होते हैं, हमारे जो सियाने बड़े होते हैं, वह खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं और कफ को निकालने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो उस कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। थर्टी से टू हंड्रेड पोटेंसी में भी आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स होते हैं। इपिकाक का, इपिकाक मेडिसिन का भी आप यूज़ कर सकते हैं, थूजा मेडिसिन का भी आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने कंपेरिजन आपको बताया है। एंटीम क्रूड का भी मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, कंपैरिजन मैंने आपको बताया है, सिम्टम मैच करके मेडिसिन का आप यूज़ कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दोस्तों इसके बाद यहाँ कुकर खांसी में बहुत ही अच्छा काम करती है। कुकर खांसी में खांसी बहुत ज़्यादा तेज़ चलने लगती है, कफ छाती के अंदर जम जाता है और कफ को निकालने में पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, तो उस कंडीशन में Antim tart बहुत ही अच्छा काम करती है। इस कंडीशन में पेशेंट बहुत ज़्यादा खांसी चल रही है तो पेशेंट को 30 पोटेंसी में मेडिसिन का यूज़ करना चाहिए। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में दिन से तीन या चार बार भी मेडिसिन का रिपीटेशन किया जा सकता है। पेशेंट की जो प्रॉब्लम है कुकर खांसी की वह पूरी तरह से ठीक हो जाती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों इस तरह से यदि आपको एक्यूट कंडीशन में कफ कोल्ड एंड फ्लू की प्रॉब्लम हो जाती है, चाहे वह बच्चे हो, चाहे बड़े हो, चाहे बुजुर्ग हो, उसमें थर्टी पोटेंसी का आपको यूज़ करना है। जैसे आप अचानक से बाहर गए, ठंडी हवा लगी, सर्दी जुकाम स्टार्ट होगा, हल्का सा फीवर आपको स्टार्ट होने लगा, तो उस कंडीशन में Antim tart 30 पोटेंसी में चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम चार से पाँच दिन मेडिसिन का यूज़ करना। इसके बाद मेडिसिन का यूज़ नहीं करना। आपकी जो प्रॉब्लम है कफ कोल्ड एंड फ्लू की जो प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, निमोनिया की प्रॉब्लम है, वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी।
एक्यूट कंडीशन में 30 पोटेंसी में यूज़ करना। यदि क्रोनिक कंडीशन यदि आपकी बन गई है तो आप 200 पोटेंसी में 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में यूज़ कर सकते हैं। 30 पोटेंसी में इस तरह से मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। 200 पोटेंसी में एक्यूट कंडीशन में सुबह शाम मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको मेडिसिन यूज़ करनी है। 30 पोटेंसी में आप 3 4 5 बार भी रिपीटेशन कर सकते हैं। दोस्तों बात करें डोज की कि किस तरह से आपको मेडिसिन यूज़ करनी है, जैसे मैंने आपको बताया था 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम दिन में 3 बार यूज़ करना है। 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में कम से कम 1 मंथ आप रेगुलर मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और दोस्तों बात करें 200 पोटेंसी की, 200 पोटेंसी में 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में दिन में एक बार यूज़ करना है। 1 मंथ तक भी आप क्रोनिक केस में इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। यदि आपको एक्यूट कंडीशन की प्रॉब्लम है तो दिन में 2 बार भी आप मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। Antim tart बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों बात करें 1 एम पोटेंसी की, 1 एम पोटेंसी में 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में वीकली यूज़ किया जाता है। सप्ताह में एक बार इस मेडिसिन का यूज़ करना है। क्रोनिक कंडीशन में आप इस तरह मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, सप्ताह में एक बार 4 बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में। इस बात का विशेष ध्यान रखें, एक महीने यदि आपको 4 बार आपने डोज ले लिया है तो मेडिसिन का रिपीटेशन आपको नहीं करना है। आपकी जो प्रॉब्लम है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों अब बात करेंगे वेल मार्क की नोट सिम्टम की कि हमें क्या वेल मार्क की नोट सिम्टम पेशेंट्स में देखने को मिलेंगे। तो पेशेंट्स को Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। जैसे मैंने आपको बताया था दोस्तों, इसकी जो टंग होती है बहुत ही वाइट होती है, पूरी सफ़ेद होगी, ऐसा लगेगा कि सफ़ेद पत, सफ़ेद परत जम गई हो, तब पेशेंट्स को हमें Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। इस कंडीशन में एंटीम क्रूड मेडिसिन भी यूज़ की जाती है। मैंने डिफरेंस आपको बता दिया है। पेशेंट्स को रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है और पेशेंट्स जब भी खांसता है तो घर घर का साउंड सुनाई देता है, चाहे वह बच्चे हो, चाहे बड़े हो, चाहे बुजुर्ग हो, या इसके वेलमार्क की नोट सिम्टम है, तब हमें पेशेंट्स को Antim tart मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। यह इसके की नोट सिम्टम है। इस बात का विशेष ध्यान रखें, चाहे बच्चे हो, चाहे बड़े हो, चाहे बुजुर्ग हो, आपको मेडिसिन पेशेंट्स को देनी है। पेशेंट्स को 100% रिलीफ महसूस हो जाएगा। दोस्तों इस तरह से आप मेडिसिन का यूज़ करें, मेडिसिन का रिपीटेशन, मेडिसिन का डोज मैंने आपको बताया, इस तरह से आप यूज़ करें, आपकी जो प्रॉब्लम है पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। आशा करता हूं दोस्तों मेरे यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक लाइक कर दें और रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उस वीडियो को अपने फैमिली मेम्बर्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बस मेडिसिन को देखकर अपनी प्रॉब्लम को पूरी तरह से ठीक कर सकें। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।